नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका Education News YouTube चैनल पर इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Air Force X and Y Group के रिजल्ट के बारे में जो कि कुछ दिन पहले जिसके exam conduct करवाए गए थे 2019 batch के लिए इसका result आज अर्थात 9 October को provide कर आया जाने वाला है तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकरी मिलने वाली है कि आपको किस परकार से website पर जाकर और result को चेक करना है step by step आपको पूरी जानकरी मिलेगी तो अंत तक बने रही है लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके notification bell के icon को on करना बिल्कुल नह भूले इससे होगा यह कि future में जब भी हम government job की vacancy से सम्बंदित कोई भी नया update लेकर आएंगे या फिर air force navy से सम्बंदित कोई भी notification लेकर आएंगे तो उसकी जानकरी आपको सबसे पहले मिल जाएगी और आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे like और अपने दोस्तों के साथ share कर दीजिगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको google पर आजाना है google पर आपको type करना है और हो सके तो आप chrome browser में ही open करें क्योंकि इसमें website अच्छे से open हो जाएगी क्योंकि आपको यहाँ पर desktop mode open करना होगा तो सबसे पहले आपको यहाँ पर google पर type कर देना है Central Airman Selection Board मतलब CASB आपको केवल यहाँ पर type करना है और इसे search कर देना है जैसी आप इसे search करेंगे तो आपके सामने एक पहली जो website open होगी पहला ही page open होगा इस पर आपको click कर देना है Airman CASB की यहाँ पर आपको click करना है तो जैसे ही इस पर click करते हैं एक नया page open होगा तो चलिए इसे open हो जाने देते हैं तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं website open हो चुकी है लेकिन हमें करना यह है कि यहाँ पर उपर जो three dot के निसान दिखाई दे रहे हैं इस पर हमें click कर देना है क्योंकि यह website desktop में अर्थाद computer में अच्छे से open होती है तो हमें mobile में ही computer mode यानि की desktop mode को open कर लेना है इसके बाद देखिए आप लोगों को करना यह है कि यहाँ पर जो right side में three dot के निसान दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर आपको फिर से एक बर click करना है तो इसके बाद आपके सामने left side में एक slide open होगा तो यहाँ पर आपको एक candidate section करके कुछ option मिलेगा candidate name से तो यहाँ पर आपको click कर देना है तो यहां पर आपके सामने कई सारे option open होंगे तो यहां पर आपको जो है login for intact to 2019 तो यहां पर आपको click कर देना है तो चलिए इसको click करते हैं तो आपके सामने airmen selection का जो official site है students के लिए वो open हो जाएगी तो चलिए इसे open हो जाने देते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी website open हो चुकी है लेकिन जब हम इसे उपर यह नीचे करने की कोशिस करते हैं तो page बिल्कुल भी open नहीं होता है क्योंकि यह हम mobile में चला रहे हैं और यह जो site है यह computer पर यह बोल सकते हैं desktop पर open होती है तो यहाँ पर हमें अपने mobile के अंदर ही computer mode, desktop mode open कर लेना है फिर से यहाँ पर three dots पर click करना है और यहाँ पर हमें desktop site पर click कर देना है तो जैसे ही desktop site पर click करते हैं page हमारे सामने पूरा open हो जाएगा अच्छे से तो यहाँ पर हमारे सामने website open हो चुकी है तो चलिए इसको थोड़ा zoom करके दिखाते हैं यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी email id डालनी है जिस email id को आपने form apply करते समय दिया था आपको वह email id डालनी है इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर password apply करना है और password थोड़ा ध्यान दीजिएगा password आपको वह नहीं डालना है जो आपकी email id का है आपके form apply करते समय जो आपके email id पर एक message आया था उस message में आपको password दिया गया था तो वह password आपको यहाँ पर डालना है ना कि आपकी email id का password इसके बाद आपको यहाँ पर यह capture दिया हुआ है यह capture आपको यहाँ पर fill करना है, इसके बाद आपको sign in कर देना है, मेरे पास यहाँ पर किसी student की ID नहीं है, नहीं तो मैं आपको पूरा result चेक करके दिखाता, लेकिन आपको यहाँ पर बता दूँ, sign in करने के बाद एक page open होगा, वहाँ पर आपको सबसे पहले आपका form status देख लेकने का option मिल जाएगा, जैसे ही link activate होता है, link 11 बजे activate होना है, तो जैसे ही link activate होता है, आपको वहाँ पर click करके अपने result देख लेना है, और अगर result प्रोवाइड नहीं कराया जाता है, 11 बजे या फिर कोई और notification जारी किया जाता है, result को लेकर तो इसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले हमारे चैनल द्वारा दी जाएगी, इसके लिए जरूरी है कि आप चैनल को subscribe करके notification bell का icon को on कर लें, ताकि नया update आपको मिल पाए, उमीद करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज इसे like और share कर दीजे, तक के लिए जाएइंद